हेलो फ्रेंड्स, मैं अंजना, आप सभी को मेरा प्यार भरा नमस्कार और Mini Gardening पर आप सभी का स्वागत है। आज मैं आपसे ड्रेसिना फैमिली के अपने इस हाउस प्लांट के बारे में बात करूँगी। इसका नाम Dracaena Compacta है। इसे पाइनएप्पल ड्रेसिना और ड्वार्फ ड्रेसिना के नाम से भी जाना जाता है। इसे और भी कई नामों से जाना जाता है, पर ये इसके कॉमन नेम्स हैं। इसकी लीव्स जो है पाइनएप्पल के जैसे दिखती है, तो इसलिए इसे पाइनएप्पल ड्रेसिना बोलते हैं। ये एक परमानेंट ऑर्नामेंटल प्लांट है। इसे आप अगर एक बार अपने गार्डन में लगा देंगे और इसकी थोड़ी अच्छे से देखभाल करेंगे तो ये आपके पास सालों साल रहेगा। इसे वार्म वेदर बहुत पसंद होती है और ये एक शेड लविंग प्लांट है, तो इंडोर रखने के लिए ये बहुत अच्छा प्लांट है। इसे आप इंडोर भी रख सकते हैं और आउटडोर भी रख सकते हैं। ये दोनों तरह से अच्छे से ग्रो करता है। इसे धूप बिल्कुल पसंद नहीं होती है, क्योंकि धूप में इसकी पत्तियाँ जल जाती हैं, ब्राउन हो जाती हैं और काली पड़ जाती हैं। इसे अगर आप आउटडोर लगा रहे हैं तो इसे ऐसी जगह पर रखें जहाँ पर इसे धूप बिल्कुल ना मिले, या फिर इसको सुबह की हल्की फुल्की आधे एक आधे घंटे की छनी हुई धूप मिले, या इसे आप सेमी शेड में रख सकते हैं। और अगर आप इसे इंडोर लगा रहे हैं तो इंडोर आप इसको ऐसी जगह पर रखें जहाँ पर इसे अच्छी इनडायरेक्ट ब्राइट सनलाइट मिले। ये प्लांट जो है एक से डेढ़ मीटर तक बढ़ता है। ये स्लो ग्रोइंग प्लांट होता है, ये धीरे धीरे ग्रोथ करता है, ये जल्दी से बड़ा भी नहीं होता है। ये प्लांट मेरे पास तीन चार साल से है। देखिए फ्रेंड्स, इसकी ग्रोथ तब से इतनी हुई है। जब मैं इस प्लांट को लाई थी तो ये इतना छोटा था जितना इसका बेबी प्लांट निकल रहा है, आपको दिख रहा होगा। ये देखिए इसका ये बेबी प्लांट निकल रहा है। ये प्लांट फैलता भी नहीं है और ये सीधे ऊपर की तरफ ग्रो करता है, तो ये स्पेस भी कम घेरता है। इस प्लांट को आप कॉर्नर पे लगा सकते हैं। कॉर्नर में लगाने के लिए बहुत ही सुंदर प्लांट है। आप इसको अपने ड्राइंग रूम में या कहीं भी कॉर्नर पर जहाँ पर इसे अच्छी लाइट मिले लगाएँगे तो ये बहुत ही ब्यूटीफुल लुक देता है। और इसकी जो पत्तियाँ होती है बहुत सुंदर होती है। इसकी पत्तियाँ हार्ड होती हैं और डार्क ग्रीन और चमकदार होती हैं। इसकी पत्तियों को आप कपड़े से साफ़ करते रहें या फिर आप इसे पानी से वॉश भी कर सकते हैं। उससे क्या होता है, इसकी पत्तियों की धूल साफ़ होती है और इसके स्टोमेटा खुल जाते हैं, जिससे ये फोटोसिंथेसिस अच्छे से करता है और अपने लिए खाना अच्छे से बनाता है, तो इसकी ग्रोथ भी अच्छे से होती है। इसे ह्यूमिडिटी बहुत पसंद होती है, तो जब बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ती है, टेम्परेचर फोर्टी डिग्री के आसपास पहुँच जाता है और हवा में बहुत ज़्यादा ड्राइनेस हो जाती है, तो आप इसको क्या है पेबल्स ट्रे दे सकते हैं। उसके लिए आप क्या करें, एक ट्रे लें, उसमें छोटे-छोटे पत्थर लें और उस ट्रे में आप पानी डाल दें। ध्यान रखें पानी जो है पत्थरों से नीचे ही रहना चाहिए और उस ट्रे के ऊपर आप इसके पॉट को रख दें। उससे क्या होगा, पानी भाप बन के उड़ता रहता है और ये प्लांट को जो है मॉइस्चर मिलता रहता है। या तो फिर आप ऐसा करें, एक बाउल लें, उसमें पानी लें और इस पॉट के बगल में पानी का बाउल रख दें, तो उससे क्या होगा, ये पानी भाप बन के उड़ता रहेगा और इसको मॉइस्चर मिलता रहेगा। या फिर आप ऐसा कर सकते हैं, इस प्लांट को जो है आप तीन चार प्लांट के बीच में रख दें, उससे क्या होता है, ये इसको, ये प्लांट जो होते हैं आपस में एक दूसरे से मॉइस्चर लेते रहते हैं।
अब इसकी पानी की बात करते हैं तो जैसा कि इसे नमी पसंद है, इसका मतलब ये नहीं कि आप इसकी मिट्टी को हर समय गीली रखें। आप इसको पानी तभी दें, पहले आप इसकी मिट्टी को चेक कर लें। जब इसकी मिट्टी की ऊपर की लेयर सूख जाए तभी आप इसे पानी दें। इस प्लांट को अपनी मिट्टी में नमी पसंद है, पर बहुत ज़्यादा नहीं होनी चाहिए नमी। और इसके पॉट का ड्रेनेज होल भी आप अच्छा बनाएं। जब आप इसे पानी दें तो इसका एक्स्ट्रा पानी जो है ड्रेनेज से सारे का सारा बाहर निकल जाए, क्योंकि अगर आप इसका ड्रेनेज अच्छा नहीं बनाएंगे, इसके पॉट में पानी जमा रहेगा, इसकी मिट्टी जो है ज़्यादा देर तक गीली रहेगी, तो उससे क्या होता है, रूट रॉट होने का खतरा रहता है। तो इससे क्या है, प्लांट की जो है जड़ें गल जाती हैं और प्लांट मर भी सकता है फ्रेंड। ये प्लांट जो होता है हार्डी प्लांट होता है, बस ये ख़राब होता है तो ज़्यादा पानी से ही ख़राब होता है, तो आप इस बात का ध्यान रखें। आप इस प्लांट में ओवर वाटरिंग ना करें, हमेशा आप जब भी वाटरिंग करें तो चेक करके ही करें। जब इसकी मिट्टी की ऊपर की लेयर सूख जाए तभी आप इसमें वाटरिंग करें, तो ये प्लांट जो है अच्छे से चलेगा। अब इसकी मिट्टी की बात करते हैं तो अगर आप इसे ग्राउंड में लगा रहे हैं तो आप इस बात का ध्यान रखें इस पर डायरेक्ट सनलाइट ना पड़े। और अगर आप इसे पॉट में लगा रहे हैं तो आप इसे वेल ड्रेन्ड पॉटिंग सॉइल में लगाएं, तो उसके लिए आप फोर्टी परसेंट अपने गार्डन सॉइल लें, ट्वेंटी परसेंट आप रेत लें, थर्टी परसेंट आप फर्टिलाइज़र लें। फर्टिलाइज़र में आप वर्मी कंपोज या गोबर खाद ले सकते हैं, या फिर आप ऐसा करें दोनों को आधा आधा मिला लें और आप इसमें जो है टेन परसेंट आप कोकोपीट लें। कोकोपीट इसमें नमी को बना के रखता है। और आप इसमें थोड़ा सा एक मुट्ठी नीम खली भी डाल सकते हैं। नीम खली क्या होता है, खाद का काम भी करता है और प्लांट को जो है कीड़े मकोड़ों से बचाता है। और आप इसकी मिट्टी में थोड़ा सा फंजीसाइड पाउडर भी मिला दें जो आपके पास अवेलेबल हो, उससे क्या होता है इस प्लांट की जड़ में फंगस लगने का खतरा भी नहीं रहता है। और फ्रेंड्स, इस प्लांट की जो ग्रोइंग पीरियड होता है वो फरवरी से लेकर नवंबर तक होता है। इस बीच आप इसे महीने में एक बार फर्टिलाइज़र दे सकते हैं। आप चाहें तो आप इसे लिक्विड फर्टिलाइज़र भी दे सकते हैं, लेकिन उसके लिए आप क्या करें, थोड़ा सा गोबर खाद या वर्मी कंपोस्ट लें और उसको रात भर थोड़ा पानी में भिगा कर रखें और इस पानी को आप सुबह इसमें दे दें। और फ्रेंड्स, आप या तो ऐसे कर सकते हैं, फरवरी में आप इसको अच्छे से खाद दे दें, उससे क्या होता है साल भर ही अपनी खुराक लेता रहता है। इसके लिए आप वर्मी कंपोस्ट ले सकते हैं या आप काव डंग ले सकते हैं। मेरे हिसाब से तो फ्रेंड्स गोबर खाद इसके लिए सबसे बेस्ट होता है, क्योंकि ये पत्तियों वाला प्लांट होता है। मैं तो अपने सारे जितने भी मेरे पत्तियों वाले प्लांट हैं मैं सबको गोबर खाद देती हूँ फ्रेंड्स। तो देखिए फ्रेंड्स, इसकी ग्रोथ कितनी अच्छी हो रखी है। जैसे जैसे इसकी पत्तियाँ पुरानी होती जाती हैं, ब्राउन होती जाती हैं, तो आप उन पत्तियों को हटाते रहें। और फ्रेंड्स, इसकी डिजीज़ की बात करें, मैंने तो इस पर आज तक कोई पेस्ट या डिजीज़ का अटैक नहीं देखा है, लेकिन फिर भी फ्रेंड्स आप इसकी सेफ्टी के लिए आप महीने में एक बार इस पर नीम ऑयल का स्प्रे करें। उसके लिए आप एक चम्मच नीम ऑयल लें और एक चम्मच आप लिक्विड डिश वॉश सोप लें, उसको आप एक लीटर पानी में घोल दें और जैसे आप अपने और प्लांट पर स्प्रे करते हैं इस पर भी स्प्रे कर दें। उससे क्या होता है, इसमें कीड़े मकोड़े लगने का खतरा भी नहीं रहता है। और फ्रेंड्स, मैं आपको एक बात बता दूँ, जब आप इस प्लांट को इंडोर रखते हैं या कोई भी और प्लांट हो, जब इंडोर रखते हैं तो आप उस प्लांट की डायरेक्शन को चेंज करते रहें, क्योंकि ये प्लांट जब अंदर रखते हैं तो फोटोसिंथेसिस के लिए लाइट की तरफ अट्रैक्ट होते हैं और ये प्लांट उस साइड झुक जाते हैं जिस साइड से लाइट पड़ती है। तो आप इसकी डायरेक्शन चेंज करते रहेंगे तो इसकी शेप मेंटेन रहेगी, नहीं तो ये एक साइड कोई प्लांट जो है झुक जाते हैं। तो आप इस बात का ध्यान रखें फ्रेंड्स। अब इसके प्रोपेगेशन की बात करते हैं तो ये स्टेम कटिंग से ईजिली ग्रो हो जाता है, या फिर आप इसके नीचे से जो भी बेबी प्लांट निकलते हैं उनको आप जड़ से डिवाइड करके दूसरे पॉट में लगा के नया प्लांट बना सकते हैं। जैसे आपको मेरे प्लांट में ये बेबी प्लांट दिख रहा है ना, और फ्रेंड्स इसको आप ऐसे जड़ से निकाल कर अलग कर सकते हैं। और आप इसे रेनी सीज़न में ही प्रोपोगेट करें, क्योंकि रेनी सीज़न में इसकी प्रोपोगेशन अच्छे से होती है। और फ्रेंड्स विंटर में ये प्लांट डोरमेंसी में चला जाता है, इसकी ग्रोथ रुक जाती है या फिर कम हो जाती है। आप इसको ठंड से बचा कर रखें, क्योंकि इस प्लांट को ना तो ज़्यादा ठंड पसंद होती है और ना ना ही ज़्यादा गर्मी पसंद होती है। तो ज़्यादा ठंड पड़ने पर आप इसको या ज़्यादा गर्मी पड़ने पर आप इसको ग्रीन नेट के नीचे या शेड में रख दें या ऐसी जगह पर रखें जहाँ पर इसको ठंड में इस पर पाला ना पड़े, उसकी बूंदें ना पड़े। नहीं तो ज़्यादा ठंड में भी इसकी पत्तियाँ ब्राउन हो जाती है और गिर जाती हैं इसकी पत्तियाँ। तो फ्रेंड्स मैंने आपको इसके बारे में सब कुछ बता दिया है, तो मैं आशा करती हूँ कि आपको इस प्लांट को ग्रो करने में काफ़ी हेल्प मिलेगी। तो फ्रेंड्स अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगे तो मेरी वीडियो को लाइक कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you, नमस्कार।